नमस्कार। दोस्तों, जो स्क्रीन पे नज़र आ रहा है वो सबके पास में ऑलरेडी आ चुका है उसका पीडीएफ। हम थोड़ा सा ओटी में बिजी थे इसलिए आप तक वीडियो जल्दी से नहीं ला पाए, लेकिन फिर भी बच्चे वेट कर रहे होते हैं कि nursingSmart का वीडियो आएगा तो कुछ तो सुनने को मिलेगा। जी ज़रूर मिलेगा, कुछ तो स्पेशल रखेंगे आप लोगों के लिए। ये लिस्ट जो यहाँ पर आपको नज़र आ रही है लगभग 77 पेजेज में, और ये लिस्ट वही है जो हम लोगों ने आप लोगों के साथ ऑलरेडी डिस्कस कर दी थी कि इस इस रैंक तक आपको निश्चित रूप से सिलेक्शन मिलने वाला है, और उससे लगभग 400-500 प्लस में रीजन, क्योंकि हमने CGHS को इंक्लूड नहीं किया था। ये तो खैर रही दूसरी बात है। आते हैं सबसे एक मेन मुद्दे पर, जो कि था मेन मुद्दा क्या था। हर एक लोगों ने बिजनेस बना रखे हैं काफ़ी लोगों ने कि ये 80-20 80-20। हम किसी की भावनाओं को अभी भी आहत नहीं करना चाहते। हमने शुरू में ही बोला था कि 80-20 जो है वो एक इंडिविजुअल सब्जेक्ट है, इंडिविजुअल इंस्टीट्यूशन सब्जेक्ट है, एक ऐसे इंस्टीट्यूशन का सब्जेक्ट है जिसको भारत सरकार ने एक ऑटोनोमस बॉडी का दर्जा दे रखा है, और वो इंस्टीट्यूट जो कि भारत का एक प्रीमियर इंस्टीट्यूट है हेल्थ एंड मेडिकल के मामले में। इससे ये कतई ऐसा नहीं है कि AIIMS न्यू दिल्ली ने जो कुछ रूल बना दिया, रेगुलेशन बना दिया, जो नियमावली में चेंज कर लिया, वो कोई लक्ष्मण रेखा हो गई, उसको लांघा नहीं जा सकता, ऐसा भी नहीं है। आ, लेकिन ये 80-20 अब बच्चों को समझ में आ जाना चाहिए, कोई बड़ा मुद्दा नहीं है। हमने एक और बड़ा फिगर आपको बताया था, 80-20 है, यस फीमेल कैंडिडेट्स को फ़ायदा मिला है, लेकिन ज़्यादा नहीं मिला, केवल 15% का। कैसे? क्योंकि हमने लिस्ट में बताया था 65% ऑलरेडी लड़कियां, अगर 80-20 का रेशियो नहीं हो और फिर भी अगर ये लिस्ट तैयार की जाती तो उसमें 65%, more than 65%, not 65% only, more than 65% girls ने स्कोर किया होता। लिस्ट आप लोगों के सामने है। अब पढ़ेंगे हम इससे रिलेटेड अब आपको आगे क्या करना है। पिछली बार आपको ऑप्शंस मिले थे, ऑप्शन 1 और ऑप्शन 2, क्या इस बार भी ऑप्शंस हैं क्या, और ऑप्शन हैं तो किस तरीके से हैं, किस तरीके से अप्लाई होते हैं। पिछली बार इस तरीके से सीट एलोकेशन नहीं हुई थी डायरेक्ट, पहले ऑप्शंस आपसे मांगे गए थे और उसके बाद में सीट एलोकेशन हुआ था। इस बार आपको लिस्ट जो है वो इश्यू हो गई है और अब आपसे ऑप्शन मांगा गया है कि आप क्या ऑप्शन ऑप्ट करना चाह रहे हैं। अब आपको ऑप्शन दिया गया है। पिछली बार थोड़ा समय ज़्यादा खराब हुआ, अब की बार 8-8 10-10 महीने, एक एक साल तक भी लग गया ज्वाइनिंग में। काफ़ी इंस्टीट्यूशंस में अभी जा कर के 2 महीने पहले ज्वाइनिंग हुई है, कुछ इंस्टीट्यूशंस में अभी 10 दिन पहले ज्वाइनिंग हुई है, मीन्स फर्स्ट राउंड की ज्वाइनिंग हुई है। तो अब आगे क्या इस बार ए, मिला है या नहीं मिला है, तो चलिए डिस्कस करते हैं।
सबसे पहली बात, जो ये रिजल्ट डिक्लेयर हुआ है, फाइनल जो सीट एलोकेशन है वो आपको जो डिक्लेयर की गई है यहाँ पर, वो किसके लिए है? जितने AIIMS इंस्टीट्यूट्स के लिए एडवर्टाइजमेंट इशू हुआ था वो, और दूसरा जो सेंट्रल गवर्नमेंट के चार हॉस्पिटल्स हैं उनका, उसी के हिसाब से ये रिजल्ट इशू हुआ है। पहली चीज़, ये इंस्टीट्यूशन एलोकेशन जो है आपको आपकी मेरिट के बेसिस पर, जो NORCET 2021 में आपको रैंक मिली है उसके बेसिस पर और उसकी जो प्रेफरेंस ऑर्डर आपने भरा था उसके बेसिस पर रिजल्ट प्रिपेयर किया गया है। ये जितने भी सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, प्रोविजनली सिलेक्टेड कैंडिडेट्स हैं, इनका जो फाइनल अपॉइंटमेंट है ये subject to verification of documents हैं। मीन्स आपके एजुकेशनल क्वालिफिकेशन साथ साथ में जो आपके जो कैंडिडेट्स रिजर्व कैटेगरी से आते हैं उन सब ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स के वेरिफिकेशन पे ही डिपेंड करेगा। वेरिफिकेशन कहाँ होगा? जो आपके नाम के रोल नंबर के आगे, आपकी मेरिट के आगे जिस इंस्टीट्यूशन का नाम है, जो इंस्टीट्यूट आपको एलोकेट हुआ है, वो इंस्टीट्यूट आपको एक ऑफर लेटर भेजेगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के लिए, और उसके बाद में ही आपका जो फाइनल सिलेक्शन माना जाएगा। इस लाइन से चिंतित होने की ज़रूरत नहीं है। पाँच नंबर पर जो लिखा है, हर एक रिजल्ट में लिखा आता है कि भाई लिस्ट में नाम आने का मतलब कहीं भी नहीं है कि आपको नौकरी मिल गई है। जी सही है, क्योंकि कहीं पर भी आपके डॉक्यूमेंट्स में, क्योंकि अभी भी ये subject to verification of your original documents है, तो आपको जिनका एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया फुलफिल हो रहा है उन्हें स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है। अब आपको आगे क्या करना है, जिनका नाम यहाँ पर लिस्ट में डिस्प्ले हो रहा है, डिपिक्ट हो रहा है, उन्हें अगेन अपने पोर्टल पर, AIIMS NORCET के पोर्टल पर लॉगिन करना है, माई पेज पर जाना है और ऑप्शन फॉर्म पे एक्सरसाइज करनी है आपको। अपनी कलर, पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ जो भी है और ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स जो हैं, जो रिक्वायर्ड हैं, वो सात फरवरी से लेकर के चौदह फरवरी तक आपको अपलोड करने होंगे। और जो भी कैंडिडेट्स जो प्रोविजनली सिलेक्टेड हैं यहाँ पर लिस्ट के अंदर, उन्हें ऑप्शन फॉर्म जो है वो एक्सरसाइज करना होगा। और इसी डेट, इन्हीं डेट्स के दौरान में, सात फरवरी से लेकर के चौदह फरवरी के डेट्स के दौरान में आपको जो ऑप्शन फॉर्म है वो एक्सरसाइज करना है। और एक्सरसाइज कैसे करना है वो देख लीजिएगा, समझ लीजिएगा। ये ऑप्शन वन जो है इसका मतलब क्या है कि आप एक्सेप्ट कर रहे हैं। ऑप्शन वन, ऑप्शन टू दोनों ही एक्सेप्टेंस है कि हम इस रिजल्ट को स्वीकार करते हैं। तो ऑप्शन वन का मतलब यस, हमें स्वीकार है, एक्सेप्टेड है, लेकिन आगे क्या, wish to report and join at this institution और hospital and do not want to participate in subsequent rounds of institution allocation. जी मैं इस इंस्टीट्यूट को जो आपने मुझे बताया है यहाँ पर AIIMS Delhi, AIIMS Bhopal, AIIMS Rishikesh, उससे स्वीकार करता हूँ, स्वीकार करती हूँ और आगे होने वाले सब्सिक्वेंट राउंड्स के लिए मैं नहीं जाना चाहूँगा या नहीं जाना चाहूँगी। ये ऑप्शन वन का मतलब है, यानी कि ये आपकी फाइनल चॉइस है। इसके बाद में आपसे कोई, आपको बात करने का कोई अधिकार नहीं रह जाएगा आपके पास में। आप ऑप्शन वन का मतलब सीधा सा है कि जहाँ पर जो नाम लिखा है उससे आप सहमत हैं, आप आगे विचार नहीं करना चाह रहे हैं। ऑप्शन टू का मतलब क्या है? जी हमें स्वीकार है आपका रिजल्ट, जी हमें स्वीकार है आपका रिजल्ट, लेकिन want to participate in subsequent rounds, हम आगे आने वाले राउंड्स में पार्टिसिपेट करना चाहते हैं, इफ एनी. क्यों लिखा है? पता लगा कि किसी ने सीट ही नहीं छोड़ी और आप मुंह की तरफ देखते रह गए। क्या ऐसा हो सकता है क्या? जी नहीं, ऐसा तो नहीं होगा। Of institutional allocation to upgrade another institute, जी नहीं, मुझे अपनी हायर जो प्रेफरेंस है, जो मैंने प्रेफरेंस ऑर्डर लिखा था उसमें इंस्टीट्यूट मुझे चाहिए एप्लीकेशन के समय में जो मैंने लिखा था। और ये ऑप्शन टू का मतलब है जी मुझे स्वीकार है लेकिन मुझे ऊपर चाहिए, और इसके लिए कौन एलिजिबल नहीं है? जिन्होंने प्रेफरेंस ऑर्डर में ऑप्शन वन, जिन्होंने प्रेफरेंस ऑर्डर में ऑर्डर वन पे जो इंस्टीट्यूट भरा था वो उसको मिल गया है, तो अब वो इंस्टीट्यूट अपग्रेड नहीं कर सकता क्योंकि उसके ऊपर कोई इंस्टीट्यूट नहीं है, नीचे नहीं आ सकते, आप ऊपर जा सकते हो। समझ रहे हो? आपने पांच प्रेफरेंस भरी और आपने AIIMS दिल्ली भरा, AIIMS दिल्ली आपको मिल गया, अब आपने मन बदल गया कि बदल लिया कि साहब मैं तो Lady Hardinge में जाना चाहता हूँ। जी नहीं, ऐसा पॉसिबल नहीं है। दूसरी चीज, जिनको सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स जो CGHS के हॉस्पिटल्स हैं, Lady Hardinge Medical College and hospital, Safdarjung hospital, Sucheta Kripalani hospital जो Lady Hardinge Hospital है, आरएमएल हॉस्पिटल और कलावती सरन हॉस्पिटल, ये चार हॉस्पिटल जो ऑलरेडी मिल चुके हैं, इनके पास में ऑप्शन फॉर्म का, इनके पास में ऑप्शन टू का ऑप्शन नहीं रहेगा, विकल्प नहीं है, ये भी समझ लीजिएगा आप। ऑप्शन टू जो है वो ऑप्ट करेगा, जो भी ऑप्ट करेगा कैंडिडेट, वो एलोकेटेड इंस्टीट्यूट जो फिलहाल एलोकेटेड इंस्टीट्यूट है उसको ज्वाइन नहीं कर पाएगा। कहीं आप सोचे कि साहब मैं जाके ज्वाइन कर लेता हूँ और फिर दूसरे इंस्टीट्यूट जो अपग्रेड होना चाह रहा हूँ वहाँ पर, तो फिर तो ऐसे सीटें बचेंगी नहीं जी, अपग्रेड कर नहीं पाओगे कभी भी, ठीक है। अब इससे रिलेटेड कुछ चीज़ें सुनिए कि भाई क्या इसमें कोई फ़ी वगैरह भी है क्या? जी फीस है, बता देते हैं हम आपको। सबसे पहले उसी के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। जब भी ऑप्शन टू ऑप्ट कर रहे हैं उन्हें एक सिक्योरिटी डिपॉजिट देना होगा, रिफंडेबल है, ज्वाइनिंग के बाद में पच्चीस हज़ार रुपये आपको देने होंगे और ये एक तरीके का सिक्योरिटी अमाउंट है जो कि आपको ऑप्शन टू ऑप्ट करने वालों को आपको पे करना होगा। क्या ऑप्शन वन वालों को पे करना होगा क्या? जी नहीं, कभी नहीं करना होगा। अगर आपने स्पेसिफाइड टाइम पीरियड जो सात फरवरी से लेकर के चौदह फरवरी तक आपको टाइम बता रखा है, अगर आपने उसमें कोई भी ऑप्शन ऑप्ट नहीं किया तो आप माना जाएगा, तो स्वतः ही मान लिया जाएगा कि आप इस रिजल्ट को स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं, रिफ्यूज कर दिया है और आपकी कैंडिडेचर जो है वो कैंसिल हो जाएगी।
ये बी में देखिए ऑप्शन टू उनके लिए अवेलेबल नहीं है जिनको वो एलोकेटेड इंस्टीट्यूट मिल गया है जो उनको, जो उनकी फर्स्ट प्रीफरेंस था, फर्स्ट प्रीफरेंस यानी टॉप जो था वो मिल चुका है, उनको तो ये ऑप्शन मिलेगा ही नहीं, उनका ये ऑप्शन वन ही रहेगा और उन्हें आगे ही जाना होगा जो भी उन्हें ड्यू प्रोसेस करना है। चार सेंट्रल गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में से भी जिसको मिल गया है वो भी ऑप्शन टू के लिए एलिजिबल नहीं है। इन चार हॉस्पिटल्स के कैंडिडेट्स को मैंडेटरीली ऑप्शन वन ही ऑप्ट करना होगा। ई में हमने फ़ी के लिए बता दिया पच्चीस हज़ार रुपये फ़ी है, सिक्योरिटी अमाउंट है, किसके लिए, ऑप्शन टू भरने वालों के लिए। आपको ये ऑप्शंस की जो एक्सरसाइज है वो केयरफुली करनी है। इसके बाद में आपको क्लोजिंग डेट्स के बाद में कोई चेंज करने का ऑप्शन नहीं मिलेगा। ऑप्शन ऑप्ट करने के बाद में आपको सर्टिफिकेट्स जो अपलोड करने के लिए बोला जाएगा। ये एक तरीके से ई डोजियर होगा आपका। सारे सर्टिफिकेट्स के नाम लिख रखे हैं इन्होंने, केयरफुली पढ़िएगा और फिर अपलोड कीजिएगा। इन्होंने एक ये लिख रखा है स्टैंडर्ड डिक्लेरेशन फॉर्म ए, और हम देख लेते हैं NORCET ने, हम देख लेते हैं AIIMS न्यू दिल्ली ने ये अपडेट किया है या नहीं किया। अदरवाइज हमारी वेबसाइट www.nursingSmart.org पर ये ऑलरेडी अवेलेबल है। हम एक बार उसको चेंज कर देते हैं, अगर उसमें ईयर सेशन ऐसा कुछ लिखा हुआ है तो वेट कीजिएगा, हम उसको चेंज करके फिर अगेन अपलोड कर देते हैं। इन्होंने एक कोट किया है यहाँ पर कि जो ये रिजल्ट है तीन फरवरी 2022 का, ये आज का रिजल्ट है, ये फाइनल आउटकम जो होगा, ओरिजिनल एप्लीकेशन है टू सिक्स थ्री टू, ये इतनी सारी एप्लीकेशंस पेंडिंग है ऑनरेबल कैट न्यू दिल्ली में, उसके फाइनल डिसीजन पे डिपेंड करेगा, लेकिन हमने ऑलरेडी जो आपको बता चुके हैं क्या होने वाला है ऑलरेडी। जैसे ही सीट एलोकेशन का प्रोसेस पूरा होता है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन शुरू हो जाएगा, बहुत जल्दी प्रोसेस पूरी होगी। अब की बार एक महीने का टाइम दे दिया गया है सारे इंस्टीट्यूट्स को कि 14 मार्च तक आप डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का जो प्रोसेस है वो पूरा कर लें जल्दी से जल्दी। डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन का काम कोविड नाइन कोविड नाइन्टीन के सर्ज को देखते हुए ऑनलाइन भी हो सकता है। इसके अलावा कोई भी मैसेज जो है आपको कम्युनिकेट कर लिया जाएगा आपकी रजिस्टर्ड ईमेल आईडी पर या मोबाइल नंबर पर या ईमेल, एसएमएस, जो भी प्रोसेस है उसके द्वारा, जो भी मीडिया है उसके द्वारा आप तक संपर्क कर लिया जाएगा विद ए सूटेबल नोटिफिकेशन। तो दोस्तों ये है रिजल्ट नोटिफिकेशन आज की डेट का, और इसका जो फाइनल जो है वो जब भी डिसीजन आएगा ऑनरेबल कैट का तो उस पर डिपेंड करता है, लेकिन सबको पता है एटी ट्वेंटी इसमें आज तक इतनी रीट्स लगी हुई हैं तो उनका कोई जो भी डिसीजन आने वाला है सबको पता है, और रेट और जो लिस्ट तैयार की गई है सोच समझ के ही तैयार की गई है। Thank you. आज के इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट अपडेट के साथ।